ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं शुभ्रा भट्टाचार्य। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने कहा कि अब भ्रष्टाचार के खिलाफ निर्णायक लड़ाई का समय आ गया है। रायपुर में आयोजित राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आज हो रहा है समापन। राज्य शासन ने राज्योत्सव मेले को छह नवंबर तक के लिए बढ़ाया। जांजगीर चांपा जिले में शराब तस्करों को पकड़ने गई पुलिस टीम पर असामाजिक तत्वों ने किया हमला। टीआई और एएसआई घायल। और मुंबई ईओडब्ल्यू की टीम ने रेलवे ठेके में वित्तीय गड़बड़ी के मामले में राजनांदगांव के एक भाजपा नेता को किया गिरफ्तार। भाजपा जिला अध्यक्ष ने इस नेता को पार्टी से निलंबित किया। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ निर्णायक लड़ाई का समय आ गया है। उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार एक बहुत बड़ी बुराई है और देश को इससे दूर रखना होगा। श्री मोदी ने नई दिल्ली में केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी के सतर्कता जागरूकता सप्ताह कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि भ्रष्टाचार के खिलाफ एनडीए सरकार की तरह सभी सरकारी विभागों में इच्छा शक्ति दिखनी चाहिए। प्रधानमंत्री ने उल्लेख किया कि विश्वास और दृढ़ संकल्प विकसित राष्ट्र बनाने की कुंजी हैं। राजधानी रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आज समापन समारोह आयोजित किया जा रहा है। इस समय आयोजित किए जा रहे इस समापन समारोह के मुख्य अतिथि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं। कार्यक्रम की अध्यक्षता छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कर रहे हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री श्री सोरेन आज शाम रायपुर पहुंचे। समापन समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि आदिम संस्कृति सभी को जोड़ने का काम करती है और इस महोत्सव के माध्यम से देश दुनिया ने इस बात को देखा है। इस अवसर पर राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य समारोह के पुरस्कारों की घोषणा भी की गई। फसल कटाई श्रेणी में पहला स्थान छत्तीसगढ़ के कर्मा नृत्य, दूसरा ओडिशा के ढेंगसा नृत्य को और तीसरा हिमाचल के गद्दे नृत्य को मिला। वहीं विवाह संस्कार और अन्य श्रेणी में पहला स्थान सिक्किम, दूसरा स्थान ओडिशा को और तीसरा स्थान झारखंड को मिला है। इससे पहले आदिवासी नृत्य महोत्सव के तीसरे और अंतिम दिन आज भिलाई से आई लोक रागिनी की टीम ने छत्तीसगढ़ में प्रचलित सुआ नृत्य, रिलो नृत्य, रेला, राउतनाचा की प्रस्तुति लोकगीतों के माध्यम से दी। वहीं बस्तर से आए लोक कलाकारों ने माड़िया और गौर नृत्य की प्रस्तुति दी। आदिवासी नृत्य महोत्सव के अंतिम दिन हरियाणा के लोक कलाकारों द्वारा प्रस्तुत घूमर नृत्य ने दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया। वहीं मध्यप्रदेश के कलाकारों ने भी कर्मा और सैतान नृत्य की मनमोहक प्रस्तुति दी। इस बीच राज्य शासन ने राज्योत्सव मेला और प्रदर्शनी की अवधि को तीन दिन और बढ़ा दिया है। अब राजधानी के साइंस कॉलेज मैदान में लगा राज्योत्सव मेला रविवार छह नवंबर तक चलेगा।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश के शासकीय विभागों में रोस्टर के पालन के संबंध में जांच के लिए प्रकोष्ठ गठित करने के निर्देश दिए हैं। गौरतलब है कि राष्ट्रीय गोंडवाना महासभा द्वारा अनुसूचित जनजाति के हित में मुख्यमंत्री को यह प्रस्ताव सौंपा गया था। इस प्रस्ताव में सहकारिता विभाग में अनुसूचित जनजाति समुदाय के लोगों को अधिनियम के अनुसार प्रतिनिधित्व प्रदान करने और संविधान के अनुच्छेद के तहत विभिन्न सेवाओं, पदोन्नति, शिक्षण संस्थानों में प्रवेश के अवसर उपलब्ध कराने की मांग की गई थी। मुख्यमंत्री ने इन मांगों पर त्वरित पहल करते हुए प्रकोष्ठ गठन की अनुमति दे दी है। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली के निर्देश पर कानूनी जागरूकता और आउटरीच के माध्यम से नागरिकों का सशक्तिकरण तथा हक हमारा भी तो है अभियान एक नवंबर से चलाया जा रहा है। तेरह नवंबर तक चलने वाला यह अभियान राज्य में जिला विधिक सेवा प्राधिकरणों के माध्यम से संचालित किया जा रहा है। इस अभियान की शुरूआत इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली के कार्यपालक अध्यक्ष और उच्चतम न्यायालय के नामित मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ द्वारा वर्चुअली की गई थी। छत्तीसगढ़ विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यपालक अध्यक्ष न्यायमूर्ति गौतम भादुड़ी और उच्च न्यायालय विधिक सेवा समिति के अध्यक्ष न्यायमूर्ति संजय एस अग्रवाल ने समस्त विधिक सेवा प्राधिकरण के जिला न्यायाधीश, अध्यक्ष, सचिव, फैमिली कोर्ट जज और मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के साथ आज वर्चुअल बैठक लेकर इस अभियान को सफल बनाने के निर्देश दिए हैं। इस अभियान के तहत जिला विधिक सेवा प्राधिकरणों द्वारा जिले के अंतर्गत प्रत्येक पंचायत तक पहुंचकर विधिक जागरूकता कार्यक्रम संचालित किया जाएगा। इस दौरान रैली, विभिन्न प्रतियोगिताएं, कार्यशाला और नेशनल लोक अदालत का आयोजन भी किया जाएगा। जांजगीर चांपा जिले में पामगढ़ थाना क्षेत्र के भैंसों सेमरिया गांव में शराब तस्करों को पकड़ने गई पुलिस की टीम पर आरोपियों ने लाठी डंडे से हमला कर दिया। हमले में टीआई ओपी कुर्रे और एएसआई शिवचंद्रा को गंभीर चोटें आई हैं। दोनों पुलिस अधिकारियों को बिलासपुर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पुलिस के मुताबिक एक महिला आरोपी को गिरफ्तार कर लाते समय पुलिस की टीम पर आरोपियों ने हमला कर दिया। पुलिस ने सात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। इनमें दो महिलाएं भी शामिल हैं। जिले के पुलिस अधीक्षक विजय अग्रवाल ने कहा है कि इस मामले में शामिल आरोपियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। आर्थिक अपराध अन्वेषण ब्यूरो ईओडब्ल्यू ने रेलवे ठेके में वित्तीय गड़बड़ी के मामले में राजनांदगांव के भाजपा नेता प्रियंक सोनी को गिरफ्तार किया है। मुंबई से आई टीम ने आरोपी को हिरासत में लेने के बाद जिला न्यायालय में पेश कर ट्रांजिट रिमांड पर ले लिया है। प्रियंक सोनी भाजपा दक्षिण मंडल के कोषाध्यक्ष हैं। हमारे संवाददाता से मिली जानकारी के अनुसार भाजपा नेता को दुर्ग और बालोद में रेलवे में लगने वाली सामग्रियों की सप्लाई के बदले पैंसठ लाख रूपए का भुगतान किया गया था। इसी भुगतान में गड़बड़ी को लेकर ईओडब्ल्यू मामले की जांच कर रही है। इस बीच राजनांदगांव जिला भाजपा अध्यक्ष रमेश पटेल ने मामले की गंभीरता को देखते हुए प्रियंक सोनी को दक्षिण मंडल कोषाध्यक्ष के पद से तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी।
आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। जिन लोगों का आधार कार्ड 10 साल पहले बना है, उन्हें अपने आधार कार्ड को जल्द से जल्द अपडेट कराना होगा, अन्यथा इन लोगों को सरकारी योजनाओं या सेवाओं का लाभ लेने में कठिनाई आ सकती है। भारत सरकार के यूनिक पहचान प्राधिकरण ने ऐसे लोगों से अपना आधार कार्ड अपडेट कराने की अपील की है, जिन्होंने इसे दस वर्ष पहले बनवाया है और इसके बाद कभी भी इसे अपडेट नहीं करवाया। छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध जनकवि और गीतकार स्वर्गीय लक्ष्मण मस्तुरिया की पुण्यतिथि पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने राज्य अलंकरण श्रेणी में लोकगीत के क्षेत्र में लक्ष्मण मस्तुरिया पुरस्कार देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि श्री मस्तुरिया ने अपने गीतों और सुमधुर आवाज से छत्तीसगढ़ के हर वर्ग के दिल में जगह बनाई। उनके गीतों में छत्तीसगढ़ की माटी की सौंधी महक और यहां के लोक जीवन की झलक रहती थी। उन्होंने कई छत्तीसगढ़ी फिल्मों के लिए लोकप्रिय गीतों की रचना करने के साथ लोकसुर नामक मासिक पत्रिका का भी संपादन और प्रकाशन किया। कला जगत में उनके इस योगदान को हमेशा याद किया जाएगा। वहीं मुख्यमंत्री ने प्रसिद्ध साहित्यकार, भाषाविद और छत्तीसगढ़ राज्य गीत के रचयिता डॉक्टर नरेन्द्र देव वर्मा को उनकी जयंती पर नमन किया है। रायगढ़ जिले में कल से बाईसवीं राज्य स्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता शुरू हुई। इसका शुभारंभ विधायक लालजीत सिंह राठिया ने किया। तीन दिवसीय इस प्रतियोगिता के तहत सॉफ्टबॉल, टेनिक्वाइड और साइकिलिंग की स्पर्धाएं हो रही हैं। इस प्रतियोगिता में पांच जोन के खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। ये प्रतियोगिता रायगढ़ के बोईरदादर स्टेडियम में हो रही है। इस बीच दुर्ग जिले के धमधा में आयोजित राज्य स्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता का आज समापन हो गया। इस प्रतियोगिता में दुर्ग ओवरऑल चैंपियन बना। वहीं बिलासपुर दूसरे स्थान पर रहा। समापन समारोह में कृषि मंत्री रविन्द्र चौबे ने विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किए। कोंडागांव जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक तीस पर केशकाल घाट में सड़क मरम्मत का कार्य किया जा रहा है। इसकी वजह से कल से आगामी दस नवंबर तक इस मार्ग पर भारी वाहनों की आवाजाही प्रतिबंधित रहेगी। वहीं छोटे वाहनों और यात्री बसों का परिचालन जारी रहेगा। लोगों को होने वाली परेशानी के मद्देनजर जिला प्रशासन ने वैकल्पिक मार्ग के रूप में भारी वाहनों के आवागमन के लिए केशकाल विश्रामपुरी चौक से विश्रामपुरी बोरई नगरी होकर धमतरी मार्ग का उपयोग करने की सलाह दी है।
दुर्ग जिले के पाटन विकासखंड के सेवा सहकारी समिति सोरम के धान खरीदी केन्द्र के गोदाम में आज सुबह आग लग गई। इस आगजनी में गोदाम में रखे बारदाने जलकर राख हो गए। करीब चार घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। और अब कुछ खबरें संक्षेप में। कल देव उठनी एकादशी है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। दुर्ग कमिश्नर ने आज जिला अस्पताल का औचक निरीक्षण कर चिकित्सकों की उपस्थिति का जायजा लिया। इस दौरान अड़तीस डॉक्टर, सत्तर नर्स और पांच कर्मचारी अस्पताल में अनुपस्थित पाए गए, जिन्हें कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। सक्ती जिले के पिरदा गांव में रामनामी मेले का आयोजन किया गया। मेले में जैजैपुर विधायक केशव चंद्रा भी शामिल हुए। बिलासपुर के सीपत स्थित एनटीपीसी के मल्चिंग मशीन स्टोरेज टैंक में आज हुई एक दुर्घटना में एक जूनियर टेक्नीशियन की मौत हो गई। दुर्ग पुलिस ने अपहरण और हत्या के मामले में छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक इन आरोपियों ने बीते सात अक्टूबर को एक युवक का अपहरण कर उसकी हत्या कर दी थी। भिलाई पुलिस ने दोपहिया वाहन चोरी करने के मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपी के पास से नौ बाइक और एक स्कूटर जब्त किया है। जांजगीर चांपा जिले के पंतोरा गांव में पांच दिन पहले हुई सड़क दुर्घटना में एसईसीएल कर्मी की मौत के मामले में पुलिस ने आरोपी चालक को बालको स्थित प्लांट से गिरफ्तार कर लिया है। और प्रदेश के जाने माने पत्रकार रमेश नैयर का अंतिम संस्कार रायपुर के बूढ़ा तालाब स्थित मारवाड़ी शमशान घाट में कल सुबह दस बजे किया जाएगा। श्री नैयर का निधन कल शाम रायपुर के एक निजी अस्पताल में हो गया था। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने कहा कि अब भ्रष्टाचार के खिलाफ निर्णायक लड़ाई का समय आ गया है। रायपुर में आयोजित राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आज हो रहा है समापन। राज्य शासन ने राज्योत्सव मेले को छह नवंबर तक के लिए बढ़ाया। जांजगीर चांपा जिले में शराब तस्करों को पकड़ने गई पुलिस टीम पर असामाजिक तत्वों ने किया हमला। टीआई और एएसआई घायल। और मुंबई ईओडब्ल्यू की टीम ने रेलवे ठेके में वित्तीय गड़बड़ी के मामले में राजनांदगांव के एक भाजपा नेता को किया गिरफ्तार। भाजपा जिला अध्यक्ष ने इस नेता को पार्टी से निलंबित किया। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।